Hero Vida V1 Pro versus Ola S1 Air ex Price of 1.2 and 1.3 lakh में आने वाले these two vehicles city use के लिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे फीचर्स हैं एंड बहुत परेशान करने वाले इश्यूज भी है। रेंज के बारे में बात करें, पूरे चार्ज में हीरो विडा में पिलियन के साथ eco mode plus sports mode, मतलब स्पोर्ट्स मोड में सिर्फ 3 to 4 kilometres to test the top speed. उसके अलावा the entire range test में हमको 90 किलोमीटर ऑफ रेंज मिला। Ola S1 Air में पिलियन के साथ eco mode plus sports mode में 80 किलोमीटर ऑफ रेंज मिला। अब अकेले चलाएंगे तो थोड़ा ज़्यादा रेंज आ सकता है। आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा आप जरा नीचे कमेंट्स में आप बता देना। अब ऐसा कौन सा फीचर्स है जो हीरो विडा में बहुत अच्छा है? पहला इसका performance. Hero Vida V1 pro के साथ तीन ड्राइविंग मोड्स मिलेगा, eco, ride and sports mode. Fourth driving mode हम कस्टमाइज कर सकते हैं अपने मर्जी से through the Vida app. Eco mode का top speed is 45 kmph with decent acceleration. Sports mode में 80 kmph is the top speed with strong acceleration. इसके राइड मोड एक सिटी के अंदर जाने के लिए परफेक्ट लगेगा with acceleration in a sweet spot and ज्यादा टॉप स्पीड भी नहीं जाएगा, it goes till 60 और 70 kmph। अब हीरो विडा के sports mode Ola S1 Air के स्पोर्ट्स मोड से उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन इसका एक्सेलरेशन एक अनकंफर्टेबल एक्सेलरेशन नहीं है। I personally like it. Next इसका एक्सेलरेटर कैलिब्रेशन, my favourite यार, बहुत अच्छा कैलिब्रेटेड है। अगर एक दो kmph of speed adjust करना है तो आराम से कर सकते हो। लेकिन Ola S1 Air में जिस कैलिब्रेशन थोड़ा खराब है, आपको एक कंसिस्टेंट रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। अचानक से एक बार बहुत एक्सेलरेशन मिल जाएगा, अचानक उतना एक्सेलरेशन नहीं मिलेगा। इसका असर पर्टिकुलरली आपको फील होगा because S1 Air में ब्रेक्स मारना भी नहीं, उसके ऊपर जैसे फिंगर भी रख लोगे ना, एक्सेलरेटर कट ऑफ हो जाएगा, आपको इंस्टेंट एक जर्क मिलेगा on the road, which is not a comfortable ride. S1 Air में आपको सिर्फ front and back drum brake मिलेगा, फिर भी they are very very strong, strong drum brakes, brake cut off हो जाना, एक्सेलरेटर का रिस्पॉन्स कंसिस्टेंट नहीं रहना, not great experience. Hero Vida V1 Pro में you have front disc brake and rear drum brake. Brakes are not that strong. Next, इनका रिमूवेबल बैटरीज। हीरो विडा के साथ टू रिमूवेबल बैटरीज मिलेगा, मतलब इस गाड़ी एक बैटरी के साथ भी चल सकता है, मतलब रेंज आधा ही मिलेगा। स्कूटर का चार्ज कहीं पे भी कम हो जाए, कहीं पे भी इस बैटरी को निकाल के चार्जिंग रख सकते हो। अपार्टमेंट में पार्किंग नहीं है, ऑफिस में पार्किंग नहीं है, ये बहुत काम आएगा। लेकिन द ओनली प्रॉब्लम इज दोनों बैटरीज उठा के ले जाना पड़ेगा एंड एवरी बैटरी कम से कम बारह तेरह किलोस रहेगा, which is not a convenient thing. लेकिन ये इमरजेंसी के लिए, मतलब एवरी मंथ वंस और ट्वाइस के लिए काम आएगा and you would enjoy it, but not for an every day. For example हमारे रेंज टेस्ट में स्कूटर का चार्ज पूरा का पूरा खाली हो गया, पास वाला एक चाय दुकान में हमने पूछ के हमने इसके बैटरीज को निकाल कर चार्जिंग रखा। क्या मैं ऐसा हर रोज करना चाहता हूँ? ऑफकोर्स not, because इसके साथ you have three ways to charge the scooter. पहला, you can charge the scooter directly with the portable charger. Scooter को आप चार्जिंग पे रख लें, स्कूटर खुद देख लेगा, दोनों बैटरीज को एक साथ at same charge level charge करते जाने का। सेकंड is removable batteries, आपको खुद बैटरीज निकाल के बैटरी आफ्टर बैटरी पूरा चार्ज करना पड़ेगा। एंड तीसरा, my favourite fast charging options, Ather fast chargers and Hero Vida fast chargers. दोनों जगह पर to charge Hero Vida it is for free, it is free, एक रुपया पे करने की जरूरी नहीं है। बहुत सारा फास्ट चार्जर्स है अक्रॉस ऑल द सिटीज। मतलब इस स्कूटर से एडवांटेज यही है ना, you have all the options. कहीं पे भी आपके गाड़ी का चार्ज कम हो गया, You can still charge the scooter and ride it. Next इसका राइड कंफर्ट। हीरो विडा में very comfortable seats and suspension मिलेगा। अगर आप लॉन्ग राइड्स भी जा रहे हो कोई थकावट आपको फील नहीं होगा, you will enjoy the ride very आराम से, एक रिलैक्स्ड पोस्चर में आप जा सकते हो। वैसे इसमें भी एक कंडीशन है, अगर आप 45-50 के एम पी स्पीड के अंदर ही आप जा रहे हो you will enjoy the ride. अगर स्पीड क्रॉस कर लिया ना, इसके बैक सस्पेंशन थोड़ा स्प्रिंग जैसा काम करेगा, आपको बहुत ऊपर नीचे जाएगा, रोड्स ऊपर नीचे जा रहा है उसके हिसाब से, and lower back won't enjoy it. वैसे बिकॉज इसका ब्रेक्स भी उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपको थोड़ा लॉन्गर ब्रेकिंग डिस्टेंस मिलेगा अगर आप टॉप स्पीड में जा रहे हो तो धीरे धीरे आपको खुद लगेगा कि उतना स्पीड क्यों जाना है, 45 एंड 50 के बीच में ही आप ड्राइव करना पसंद करोगे, and which means for a city ride बहुत एंजॉय करोगे इस गाड़ी को। नेक्स्ट इसका dashboard, very simple UI, not too bright colours, very responsive touch screen है। आपको कभी भी टच करोगे ना आपको भरोसा मिलेगा टच स्क्रीन काम करेगा, जो Ola S1 Air में थोड़ा कम है। इस एंटायर स्कूटर में सिर्फ इसका डैशबोर्ड है जो मुझे फील करने में, एक्सपीरियंस करने में बहुत प्रीमियम लगा। वैसे इस डैशबोर्ड के ऊपर उतना ज़्यादा फीचर्स नहीं है then S1 Air, लेकिन सिर्फ for the touch screen response and the premium looks के लिए मुझे Ola S1 Air dashboard से भी हीरो विडा का डैशबोर्ड थोड़ा ज़्यादा पसंद आया। एंड दिस डैशबोर्ड फीचर्स को आप स्कूटर के हैंडल बटन्स के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन उनमें काफ़ी इश्यूज है, उसके बारे में इसी वीडियो में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। नेक्स्ट, हीरो विडा का cruise control Ola S1 Air के क्रूज कंट्रोल से भी बहुत अच्छा है। अगर आपने 35 पे क्रूज लगा दिया and you want to increase the speed, scooter के हैंडल बटन्स को इस्तेमाल करके आप 35 से 37 और 33 बाई 2 के एम पी एच इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हो, जो Ola S1 Air में नहीं है। बहुत सोच समझ के इस फीचर को बनाया ऐसा लगता है। S1 Air में ऐसा है ना कि आपने 35 पे क्रूज कंट्रोल लगा दिया तो दैट फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में स्पीड कम होकर 32 और 33 पे रुकेगा। मतलब अगर आपको 35 तक जाना है तो आपको 38 पे चलाकर तब क्रूज कंट्रोल आपको प्रेस करना पड़ेगा। आदत करने में आदत हो जाएगा, लेकिन हीरो विडा में आदत डालने की जरूरी भी नहीं है। नेक्स्ट इसका बूट स्पेस, सिर्फ स्टोरेज के हिसाब से देखें तो हीरो विडा का स्पेस बहुत कम है, only 26 litres of boot space. S1 Air में 34 लीटर्स ऑफ बूट स्पेस है। लेकिन विडा में ये अच्छा है ना, बूट स्पेस खोलने के लिए 5 तरीका है। S1 Air में बूट खोलने के लिए डैशबोर्ड के ऊपर प्रेस करना पड़ेगा। बाई एनी चांस डैशबोर्ड के ऊपर टच स्क्रीन काम नहीं किया, बूट खुला नहीं, तो आपको स्मार्टफोन ऐप से खोलना पड़ेगा। लेकिन हीरो विडा में 5 तरीका है। पहला की फॉब, दूसरा फ्रंट और लेग रूम के पास एक स्विच रहेगा, तीसरा डैशबोर्ड के ऊपर स्वाइप कर सकते हो, and fourth smartphone app, and fifth key fob के अंदर एक चाबी रहेगा, फ्रंट लेग रूम के पास चाबी लगाकर बूट स्पेस खोल सकते हो। नेक्स्ट स्कूटर का side mirrors, very simple thing है, लेकिन हीरो विडा का साइड मिरर्स बहुत अच्छा है। Very simple design, same like in Honda Dio, पास वाला गाड़ी भी दिखेगा, दूर वाला गाड़ी भी दिखेगा। लेकिन Ola S1 Air का साइड मिरर्स ना डिजाइन पर्सपेक्टिव में देखने के लिए बहुत अच्छा दिखेगा, लेकिन चलाते वक्त यू वोंट एंजॉय इट. ना पास वाला गाड़ी ठीक से दिखेगा, ना दूर वाला गाड़ी ठीक से दिखेगा। इसको ठीक कर सकते हैं, it is a simple thing, इसको ठीक कर सकते हैं। ओके, अब हीरो विडा में काफी फीचर्स है जो Ola S1 Air से थोड़ी बहुत बेटर है, लेकिन S1 Air का भी अच्छे फीचर्स है। पहला उसका Performance, उसके साथ आपको 3 ड्राइविंग मोड्स मिलेगा, eco, ride and sports mode. Sports mode का 90 के एम पी एच टॉप स्पीड, बहुत स्ट्रॉन्ग एक्सेलरेशन है। मतलब हीरो विडा के हिसाब से आपको एक जर्की राइड मिलेगा, एक पुश मिलेगा। जब हमने एक ओला बाइक टैक्सी कैप्टन से बात किया,
इसमें कोई दिक्कत है देखा आपने?
थोड़ा धीरे चलाना पड़ेगा, ब्रेक कभी कभी काम नहीं, धीरे पेट्रोलिंग प्रॉब्लम है। हमने इन्फॉर्म किया था, उन्होंने कहा थोड़ा धीरे चलाओ, हम सर्विस पे आने पर सर्विस कर देंगे, ठीक हो जाएगा।
एक सवाल, अभी हम जब इसको चला रहे थे सौ परसेंट से जीरो परसेंट तक, हमने ये ऑब्जर्व किया कि जो एक्सेलरेटर है थोड़ा सा भी घुमाने में बहुत, हाँ।
हाँ। पुश करेगा को ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि वो पिकअप लेने पर क्या होता है, थोड़ा ज़्यादा ही ले लेता है, कस्टमर को रैश ड्राइविंग लग जाएगा।
नेक्स्ट इसका ब्रेक्स, इसके साथ आपको front and back drum brakes मिलेगा। ड्रम ब्रेक होने पे भी वेरी स्ट्रॉन्ग ब्रेकिंग है, आपको बहुत कम स्टॉपिंग डिस्टेंस मिलेगा, वेरी स्ट्रॉन्ग ब्रेकिंग है। बिकॉज एक्सेलरेटर कट ऑफ भी हो जाएगा, थोड़ा जल्दी ही गाड़ी को रोक सकते हो, मतलब it won't give a convenient ride, but brakes का काम गाड़ी को रोकना वो कर लेगा। आदत डालना पड़ेगा आपको to get control on this brakes and accelerator. आदत डालने के बाद यू माइट फील थोड़ी बहुत कंफर्टेबल। नेक्स्ट इसका रीजनरेशन, इसके साथ आपको दो टाइप ऑफ रीजनरेशन मिलेगा, coasting and manual regeneration, both are very very strong. जैसे चार्ज अस्सी परसेंट से कम होता जाएगा, रीजनरेशन वेरी स्ट्रॉन्ग होता जाएगा। जैसे चार्ज फिफ्टी परसेंट एंड फोर्टी परसेंट तक आएगा, ब्रेक लगाने की जरूरी बहुत कम होगा। एंड अगर चार्ज कम है तो you have manual regeneration also. हमने जब S one pro first gen को हमने रेंज टेस्ट किया था, पूरे चार्ज में फ्रॉम हंड्रेड परसेंट टू जीरो परसेंट हमने sixteen kilometre coasting and manual regeneration से हमने ऐड किया। S one air में पूरे राइड में कम से कम सात आठ किलोमीटर तो हम ऐड कर ही सकते हैं ना। नेक्स्ट इसका डैशबोर्ड, वेरी ब्राइट कलर्स है, वेरी गुड टच रिस्पॉन्स देने वाला सेवन इंच एलसीडी डिस्प्ले, बहुत सारा फीचर्स है। आप इसके ऊपर नेविगेशन लगा सकते हो, राइड स्टैट्स देख सकते हो, कोस्टिंग रीजनरेशन को कंट्रोल कर सकते हो, you can even control the hill hold assist, बहुत सारा फीचर्स है। लेकिन this dashboard is known for lot of bugs. कभी कभी इसका टच काम नहीं करेगा, कभी कभी गाड़ी अनलॉक नहीं होगा, बिकॉज गाड़ी को अनलॉक करना लॉक करना भी इस डैशबोर्ड के साथ ही आप कर सकते हो। कभी डैशबोर्ड काम नहीं किया देन इसको आप बाईपास करके स्मार्टफोन ऐप से अनलॉक कर सकते हो। All the features on the dashboard जो भी है आप स्मार्टफोन ऐप से भी कर सकते हो। एंड नेक्स्ट इसका फास्ट चार्जिंग नेटवर्क, ओला के साथ very huge fast charging network है जो इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसका भी ऐसा एक रेपुटेशन है कि उतना अच्छा काम नहीं करेगा। अगर एक चार्जिंग स्टेशन पे दो है तो एक ही काम करेगा, तीन चार्जर्स है तो एक या दो ही काम करेगा, एंड उसका कस्टमर सपोर्ट भी उतना अच्छा नहीं है। अगर आप जाके कंप्लेंट भी करें इन द शोरूम दैट काम नहीं कर रहा, then you will have very bad experience, जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किया एक दो बार। एंड नेक्स्ट इसका बूट स्पेस, S one air के साथ you have thirty four litres of boot space, backpack, charger, पानी बॉटल सब चल जाएगा आराम से। Just for the volume of the boot space S one air का बहुत अच्छा है देन हीरो विडा। अब अच्छे फीचर्स ठीक है, लेकिन इन दोनों गाड़ियों में कॉमन इश्यूज है, कॉमन परेशान करने वाली चीजें हैं। पहला, इन दोनों का रेंज एस्टिमेट, दोनों में रेंज एस्टिमेट ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं। पर्टिकुलरली इन हीरो विडा पूरे चार्ज में दिखाता है more than hundred kilometre of range, लेकिन हमको रेंज टेस्ट में सिर्फ नब्बे किलोमीटर ऑफ रेंज मिला। एंड पर्टिकुलरली जब चार्ज गिरता जाएगा ना, रेंज एस्टिमेट के ऊपर आप ट्रस्ट मत करने का। जैसे चार्ज सेवन परसेंट, सिक्स परसेंट, फाइव परसेंट तक गिरेगा, फाइव परसेंट के पास डैशबोर्ड दिखेगा सात किलोमीटर ऑफ रेंज आ सकता है, लेकिन पांच परसेंट के पास आते ही तुरंत तुरंत सात किलोमीटर ऑफ रेंज एस्टिमेट गिरेगा to two kilometres, it falls down to limp mode, जिसमें सिर्फ टेन के एम पे चीज़ टॉप स्पीड। अगर आप एको मोड में फोर्टी फाइव फोर्टीज में आप जा रहे हो रोड के बीच में, तुरंत it will fall down to limp mode पाँच परसेंट पे आते ही to ten K M P H, which is a very very dangerous thing. In fact इस स्कूटर में ऐसा इश्यूज भी बहुत लोगों ने बताया कि इसका लिम्प मोड कभी भी टर्न ऑन हो सकता है, which you can't control. जैसे उसमें गिरेगा रेंज गिर जाएगा, स्पीड गिर जाएगा and it is very very dangerous and it might cause accidents on the road. And Ola S1 Air का भी रेंज एस्टिमेट उतना ट्रस्टवर्ती नहीं है, दिखाता है पूरे चार्ज में 100 किलोमीटर ऑफ रेंज आएगा, लेकिन पर्टिकुलर ड्राइविंग पैटर्न में अकेले चलाएंगे इतना ही वेट होना चाहिए तभी आपको उतना रेंज आएगा, वरना नहीं आएगा। नेक्स्ट इन दोनों का ब्रेक्स, इन दोनों का ब्रेक्स ना वेरी इंटरेस्टिंग सीन है। हीरो विडा का ब्रेक्स कम स्ट्रॉन्ग है, S1 Air का ब्रेक्स बहुत स्ट्रॉन्ग है। With Hero Vida you will have front disc brake and rear drum brake. Top speed में, हाईवे पे, सिटी के अंदर उतना कंफर्टेबल ब्रेकिंग आपको नहीं मिलेगा। पर्टिकुलरली आप ट्रैफिक जाम्स में जा रहे हो, you will prefer to ride in slow speed thirties forties में ही, उसमें भी you want to apply both the brakes, तभी गाड़ी जहां चाहे वहां रुकेगा, वरना वेरी लॉन्गर ब्रेकिंग डिस्टेंस रहेगा जो काम नहीं करेगा। And next S1 Air के साथ front drum brake and rear drum brake होने पे भी वेरी स्ट्रॉन्ग ब्रेकिंग है, आपको जर्की राइड मिलेगा। मतलब इन दोनों गाड़ियों में एक sweet spot of comfortable brakes देने वाला ब्रेक्स नहीं है, एक बहुत स्ट्रॉन्ग है, एक कम स्ट्रॉन्ग है। नेक्स्ट इसका रीजनरेशन, हीरो विडा में सिर्फ एक ही टाइप ऑफ रीजनरेशन मिलेगा which is coasting regeneration and you will hardly feel it. बहुत स्लो रीजनरेशन है। जब हमने हिल क्लाइंब टेस्ट किया था, Hero Vida is the only scooter जिसमें ऊपर से नीचे 7.5 किलोमीटर ड्राइव करते हुए we consumed 1% of charge. बाकी सारे गाड़ियों में या तो चार्ज खर्चा ही नहीं हुआ और हमने रीजनरेशन से एक्स्ट्रा रेंज ऐड किया। And Ola S1 Air में very very strong coasting and manual regeneration है, because front and back drum brakes are also very very strong. Brakes के ऊपर फिंगर रखते ही एक्सेलरेटर कट ऑफ हो जाएगा, उसके ऊपर स्ट्रॉन्ग रीजनरेशन आपको very strong stopping force and very huge jerky ride मिलेगा, जो आपको बहुत आदत डालने के बाद, बहुत कंट्रोल लाने के बाद ही कंफर्टेबल राइड इसमें मिलेगा, which you won't enjoy in the initial few months. Next इन दोनों का build quality very very poor build quality है, काफ़ी सारा वीक पैनल्स है, काफ़ी वीक स्ट्रक्चर है। टॉप स्पीड में on a highway bad roads पे आप जा रहे हो, आपको एक कॉन्फिडेंट राइड नहीं मिलेगा, एक हॉलो स्ट्रक्चर को आप चला रहे हो वाला फीलिंग आएगा। इस बिल्ड क्वालिटी ना आपको स्पेशली हैंडल बटन्स के ऊपर क्लियरली फील होगा। हीरो विडा में you will have plastic clickable buttons, फिर भी वो ठीक से काम नहीं करेगा, उतना अच्छा बिल्ड क्वालिटी नहीं है। And the buttons are also not responsive, एक ही चीज़ के लिए बार बार प्रेस करते रहना पड़ेगा। इसके ऊपर मैंने बहुत भरोसा किया है इनिशियली दैट दिस बटन्स काम करेगा, लेकिन नो, एक दो बार काम करेगा फिर उसके बाद वो अटक जाएगा, काम नहीं करेगा। वेरी पुअर बिल्ड क्वालिटी है। S1 Air का on the other hand they are not plastic buttons, they are rubbery squishy buttons. एक ही जगह पर क्लस्टर सा इकट्ठा होकर रहेगा, आपको आदत डालने के लिए मौका भी नहीं देगा। आपको ड्राइविंग करते करते फॉर 1-2 सेकंड्स डैशबोर्ड के ऊपर देखना ही पड़ेगा कि आप सही बटन क्लिक कर रहे हैं कि नहीं। आदत डालने के लिए बहुत टाइम लगेगा। And this are also not responsive because squishy rubbery buttons है, एक क्लिक रेस्पॉन्स नहीं मिलेगा, एक भरोसा नहीं आएगा कि आपने प्रेस किया तो काम करेगा। एंड नेक्स्ट इन दोनों का राइड कंफर्ट यार, S1 Air में सॉफ्टर सीट्स है but they are very very soft. आधा घंटे के बाद you can feel the structure on your back. And Hero Vida में because of the suspension उतना कंफर्टेबल राइड आपको नहीं मिलेगा। And specially for a pillion इन दोनों गाड़ियों का फुट रेस्ट उतना अच्छा नहीं है। 20 मिनट 30 मिनट के बाद नीज के पास, नी जॉइंट्स के पास उतना कंफर्ट नहीं मिलेगा, उतना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नहीं मिलेगा। अगर रोड्स गंदा है तो a pillion won't enjoy ride on the scooters. Seats के हिसाब से both of the scooters for pillion is very very good, but foot rest is not really good. उसके ऊपर S1 Air में हैंडल बार थोड़ा ऊपर को रहता है फॉर S1 Air.
मतलब आप ड्राइव करते वक्त लॉन्ग ड्राइव्स कर रहे हो मोर देन वन आवर और टू आवर्स आपको अनकंफर्टेबल शोल्डर रहेगा you won't enjoy the ride that much okay so basically बात यही कि ना इन दोनों गाड़ियों में आप जो भी लेंगे it will be for a city use. एक सिटी यूज़ के लिए आप electric scooter को ले रहे हो, तीन चीज़ें फंडामेंटल होना चाहिए। पहला रेंज एस्टिमेट, जो रेंज दिखाता है उस पर क्लैरिटी होना चाहिए कि कितना रेंज देगा, कितना दिखा रहा है। सेकंड, रेंज एंग्जाइटी को दूर करने के लिए फास्ट चार्जिंग नेटवर्क। एंड तीसरा, अच्छा बिल्ड क्वालिटी, बिकॉज इस गाड़ी को पाँच साल और दस साल आप रखने वाले हो। इन दोनों गाड़ियों में दिस थिंग्स थोड़ी बहुत है, नॉट द बेस्ट बट थोड़ी बहुत है। मतलब इन दोनों में आप जो भी लेंगे आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। एक गाड़ी ऐसा है जो बहुत ही स्मूथर एक्सेलरेशन, बहुत ही स्मूथर ब्रेकिंग, बहुत ही स्मूथर रीजनरेशन है। दूसरा गाड़ी बहुत ही strong acceleration, stronger braking, stronger regeneration. मतलब इन दोनों में आप जो भी लेंगे आपका जो स्वीट स्पॉट चाहिए उतना कंफर्टेबल राइड इन दोनों में आपको नहीं मिलेगा। आदत डाल के बहुत महीने चला चला कर दैट स्वीट स्पॉट को आपको ढूंढना पड़ेगा। एक गाड़ी आप ले रहे हो वो अपने लिए से ज़्यादा आप घर के लिए ले रहे हो। घर के लिए जो गाड़ी ले रहे हैं जो पाँच साल या दस साल रखने वाले हो उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करके क्यों लेने का, जब you have options like Ampere Nexus, Ather Rizta, थोड़ा बजट है तो मे बी रिवर इंडी ऑल्सो। अब Hero Vida V one pro and Ola S one air, क्या ये दोनों गाड़ियाँ अच्छे हैं? मतलब अच्छे फीचर्स है एंड बुरे इश्यूज भी है। अब इन दोनों में कौन सा लेना है? मैं तो बोलूँगा पर्सनली इन दोनों को मत लेना। आपको क्या लगता है? आप ज़रा नीचे कमेंट्स में बता देना।